हेलो किड्स, आज का चैप्टर है सेलिब्रेटिंग फेस्टिवल्स। आज हम पढ़ेंगे फेस्टिवल्स के बारे में। People celebrate many festival in India. देखिए, इंडिया में बहुत सारे फेस्टिवल मनाए जाते हैं। A festival is the time to celebrate a special event. Festival उस टाइम को कहते हैं जब हम किसी एक स्पेशल डे को सेलिब्रेट करते हैं। We visit family and friend and exchange gift and sweet. हम फेस्टिवल पर अपने दोस्तों और फैमिली के मेंबर से मिलते हैं, एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं और मिठाइयाँ देते हैं, ठीक है। We decorate our home, wear new clothes and make special food. Festival वाले दिन हम लोग नए कपड़े पहनते हैं, अपने घर को सजाते हैं और एक स्पेशल फूड बनाते हैं। अब रिलीजियस फेस्टिवल्स क्या होते हैं? सबसे पहले है Diwali. Diwali is the festival of light. Diwali को लाइट का फेस्टिवल कहा जाता है क्योंकि इस दिन देखिए हम अपने घर को रोशनी से सजाते हैं, क्रैकर्स जलाते हैं, ठीक है। People decorate their home with candle, lamp and light. सब लोग अपने घर को कैंडल से, लैंप से, लाइट से जलाते हैं, दिया जलाते हैं ना आप लोग। पीपल वियर न्यू क्लोथ्स, इस दिन सारे लोग नए कपड़े पहनते हैं। They pray to goddess Lakshmi and Lord Ganesha, और सभी लोग इस दिन लक्ष्मी जी की और गणेश जी की पूजा करते हैं। नेक्स्ट है हमारी Eid. Eid is celebrated at the end of Ramzan, the holy month of fasting. जो ईद है वो रमज़ान के महीने में मनाई जाती है और ये पूरा ही पवित्र महीना होता है फास्ट रखने का, व्रत रखने का, ठीक है। People wear new clothes and go to mosque for prayer. और इस दिन भी लोग नए कपड़े पहनते हैं और ये कहाँ जाते हैं? मॉस्क्यू में जाते हैं प्रेयर करने के लिए। They wish each other by saying Eid Mubarak, और एक दूसरे को ईद मुबारक बोल के विश करते हैं। They also ईट सिवैयाँ, और ये सिवैयाँ खाते हैं इस दिन, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा Guru Parv. Guru Parv are celebrated as birthday of Sikh Guru. Guru Parv birthday होता है सिख के गुरुओं का, उसको हम कहते हैं Guru Parv. People go to gurdwara for prayer, और इस दिन सभी लोग गुरुद्वारा जाते हैं प्रेयर करने के लिए। They take out procession, ये इस दिन क्या करते हैं, एक जुलूस निकालते हैं। They eat together and also offer food to the poor. साथ मिलके सब खाना खाते हैं और गरीब लोगों को भी खाना खिलाते हैं। They decorate their home with light, अपने घर को रोशनी से सजाते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा क्रिसमस। Christmas is celebrated on twenty fifth December every year. Christmas को हम ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को मनाते हैं। Jesus Christ was born on this day, और इस दिन जीसस का बर्थडे था, ठीक है। People go to church for prayer, और इस दिन सभी लोग चर्च जाते हैं प्रेयर करने के लिए। They decorate क्रिसमस ट्री, और देखिए क्रिसमस ट्री को हम सभी बच्चे सजाते हैं। They exchange gift and cake, और एक दूसरे को गिफ्ट्स देते हैं और केक देते हैं। देखा है ना आपने क्रिसमस।
आप सब वेट करते हैं कि सेंटा क्लॉज आएंगे, तो वही वाला दिन होता है क्रिसमस। अब national festival, some days are celebrated by all Indians, they are called national festival. कुछ दिन होते हैं जिनको सभी भारतीय मनाते हैं, जिसको हम कहते हैं नेशनल festival. देखिए क्रिसमस, Guru parv, ईद तो रिलीजियस है कि कुछ कुछ लोग मनाते हैं, कुछ लोग नहीं मनाते, ठीक है, पर नेशनल festival सभी इंडियन मनाते हैं। We celebrate Independence Day on twenty fifteen August every year. India become free on this day. अब इंडिपेंडेंस डे होता है हमारा फिफ्टीन अगस्त को, इस दिन हमारे देश को आज़ादी मिली थी, इसको सभी देशवासी मनाते हैं। We celebrate Republic Day on twenty six January every year. हम रिपब्लिक डे मनाते हैं ट्वेंटी सिक्स जनवरी को। A colourful parade is held in New Delhi on this day. इस दिन परेड निकलती है, छब्बीस जनवरी की परेड आपने सुना होगा दिल्ली के रेड फोर्ट में, ठीक है। रिपब्लिक डे पे क्या था कि हमारे जो भी इंडिया में कानून है, संविधान है, वो लागू हुआ था। People hoist the national flag and sing the national anthem on Independence Day and Republic Day. इस दिन सभी लोग नेशनल फ्लैग को फहराते हैं, देखिए, और नेशनल एंथम को गाते हैं इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे पे। Mahatma Gandhi was a great leader of India. His birthday is celebrated as Gandhi Jayanti on second October every year. और इसके अलावा देखिए गांधी जी होते हैं, वो हमारे बहुत बड़े लीडर थे, तो उनके बर्थडे को सेकेंड अक्टूबर को हम गांधी जयंती मनाते हैं। तो ये भी हमारा क्या है, नेशनल festival है, Independence Day, Republic Day and Gandhi Jayanti. That's all for today. Bye bye, take care.